दोस्तों, यदि आप चाय की, समोसे की, दूध की, किसी भी तरह की कन्फेक्शनरी की दुकान खोलना चाहते हैं, लेकिन आपके पास इतनी पूंजी नहीं है कि आप इस तरह की बड़ी बड़ी दुकानें खरीद पाएँ, इन दुकानों के लिए आपको करोड़ों रुपए की ज़रूरत पड़ती है। तो ये जो हमारे पीछे जो दुकान आपको दिखाई दे रही है, इस तरह की दुकान लोहे के पत्रे की आप भी बनवा सकते हैं। आज के इस वीडियो में मैं इसी बारे में चर्चा करने वाला हूँ, ये दुकान कैसे कितने रुपए में बनती है और जो कारीगर भाई हैं, जो बनाने वाले हैं, उनको भी इस वीडियो को देखना चाहिए। उनको भी मैं पूरी डिटेल देने वाला हूं कि कौन कौन सा पाइप लगाया हमने, कौन सा माल मटेरियल लगाया, कितने रुपए की कौन सी चीज़ लगी है, शीट कितने रुपए की लगी है। तो टोटल डिटेल से बात करने वाला हूं दोस्तों। मेरा नाम है मोली सिंह, आप देख रहे हैं S S fibre glass and fabrication works. दोस्तों, सबसे पहले मैं आपको इस दुकान का साइज बताना चाहूंगा। नौ फीट गहराई है, नौ फीट चौड़ाई है, नौ फीट ऊंचाई है और दस फीट की छत लगी हुई है। मतलब नौ बाई नौ का ही है सारा का सारा। उसके बाद है दोस्तों, यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे एक गेट है। इस गेट को आप इस तरह से एक सिंगल बंदा आराम से बंद कर सकता है। सिंगल बंदा इसे आराम से डाउन कर सकता है, आप देख सकते हैं यहाँ पे ये। और इसके बाद अंदर की साइड से थोड़ा दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे लॉक भी दिया गया है। यहाँ पे लॉक है, आप इसे लॉक करके यहाँ पे ताला डाल सकते हैं, जिससे कि एकदम सेफ्टी है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। अभी हम इसे खोल देते हैं क्योंकि दुकान का जो टाइम है वो चल रहा है और बाकी के और जो फंक्शन है वो मैं आपको दिखाऊंगा। उसके बाद मैं आपको एस्टिमेट दूंगा सारे माल मटेरियल का। एक यहाँ पे है और एक इस साइड में भी हमने सरिया दिया हुआ है, जिससे इस तरह से लॉक किया जा सकता है। यहाँ पे दो होल दिए हैं, यहाँ पे भी आप डाल सकते हैं, थोड़ा डाउन करना है तो यहाँ पे डाल सकते हैं। उसके बाद आ जाइए दोस्तों अंदर, यहाँ पे एक सेल्फ दी है, ये परमानेंट सेल्फ है। इसके ऊपर जैसे कि कोई भी सामान रखना है तो ऐसे रख सकते हैं आराम से, इस तरह से सामान आ जाएगा। कुछ भी कस्टमर को देना है तो यहाँ से दे सकते हैं, चाय वाय कुछ भी देना चाहें वो। इसके बाद है दोस्तों यहाँ पे एक गेट, ये गेट है, ये गेट है और यहाँ पे ये जो गेट है इसको यहाँ पे अंदर यहाँ पे ये लॉक लगा दिया है, तो यहाँ भी लॉक डाल सकते हैं, यहाँ पे भी लॉक लग जाएंगे, यहाँ भी लॉक लग जाएंगे, यहाँ पे भी लॉक लग जाएगा। और ये गेट खोल दिया हमने। अब इसके बाद है दोस्तों पीछे की साइड में आपको दिखाना चाहूँगा, यहाँ पे भी एक गेट दिया है जिसे यहाँ से अंदर से लॉक लगा सकते हैं। पीछे की साइड में यहाँ पे गेट देने का मकसद है, यहाँ पे कूलर या एसी गर्मी में हमारे यहाँ पे कूलर चलते हैं। और एक गेट यहाँ पे दिया है, ये इस तरफ, ये गेट आप अंदर से ही बंद कर सकते हैं, इसमें बाहर से लॉक करने का कोई प्रोग्राम नहीं है। और पीछे का मैंने आपको दिखाई दिया ये वाला गेट। और अब मैं आपको बताता हूँ अंदर से कौन कौन सा माल मटेरियल यूज़ हुआ है ये सारे काम में। और इसके अलावा मैं आपको सेल्फ दिखाना चाहता हूँ। यहाँ से स्टार्ट है, देखें सेल्फ, ये फिर इधर से ये 10 इंच की सेल्फ है, 10 इंच की सेल्फ है। और उसके बाद यहाँ पे और पूरी एकदम प्रॉपर दुकान बनाई गई है। मतलब कि यदि आप सीमेंट से भी बनाते हैं ना, मतलब ईंटों से आरसीसी लेंटर वाली दुकान भी बनाते तो भी आपको ये अलग से बनाना ही पड़ता है। यहाँ पे पूरा कंप्लीट बनाया गया है अंदर से। तो अब बात कर लेते हैं माल मटेरियल, लोहा, शीट, जो भी सामान लगा है उसके बारे में। तो सबसे पहले मैं आपको बताना चाहूंगा, डेढ़ डेढ़ की पाइप का ये पूरा फ्रेम बना हुआ है। ये जो पाइप आप देख पा रहे हैं, डेढ़ इंच बाई डेढ़ इंच की पाइप है, forty M M into forty M M की सारी पाइप लगी है जहां भी लगी है। ये पाइप का वेट है एक सौ बहत्तर किलो, 172 के जी। डेढ़ डेढ़ की 15 पाइप लगी है। एक पाइप का वजन है साढ़े ग्यारह किलो, 15 पाइप का वजन हो गया 172, एक सौ बहत्तर किलो पाइप का वेट। 14 किलो एक इंची स्क्वायर पाइप लगी है ये वाली, ये यहाँ पे आप देख सकते हैं। ये जो सेल्फ बनाई है ये 14 किलो पाइप लगी है, दो बीस बीस फीट की पाइप लगी है, जिसका वेट एक पाइप का 7 किलो है। इसके अलावा सरिया, यहाँ पे जो आप देख पा रहे हैं सरिया, एंगल, कुंडे, ये सब जो है ये 4 किलो वेट लगा है। टोटल लोहा एक सौ चौरानवे किलो, 194 केजी लगा है इसमें। 70 रुपए किलो के हिसाब से तेरह हजार पांच सौ अस्सी रुपए का टोटल लोहा खर्च हुआ है इसमें। दोस्तों अभी बात करेंगे profile sheet के बारे में। ये जो शीट है profile sheet, ये 3 शीटें यहाँ पे लगी है साढ़े नौ फीट की, 3 शीटें इधर लगी है लेफ्ट साइड में, 3 शीटें राइट साइड में लगी है और 3 ही शीटें 10-10 फीट की टॉप पे लगी है। यहाँ पे आप देख सकते हैं 6 इंच इधर से बाहर है, 6 इंच आगे से भी बाहर है। टोटल जो शीट है 111 रनिंग फिट शीट है। रनिंग फिट का मतलब है दोस्तों 40 इंच वाइड और लंबी जितनी होगी उतनी रनिंग फिट मानी जाएगी। 40 इंच, इंच का ये साइज है और जितना लंबा होगा शीट उतना ही उसको रनिंग फिट गिना जाएगा। दोस्तों इस दुकान को बनाने में 111 रनिंग फिट शीट लगी है। यह डेढ़ सौ रुपए रनिंग फिट के हिसाब से सोलह हजार छह सौ पचास रुपए की शीट हुई। यदि कोई भाई बंधु किलो में बात करेगा तो किलो में भी बता देता हूं। इस शीट का टोटल जो वेट है profile sheet का जो टोटल वेट है 155 किलो, 105 रुपए किलो के हिसाब से सोलह हज़ार तीन सौ रुपए की ये profile sheet है। आप किलो में आओ तो किलो में देख लो, रनिंग फिट में करना है तो रनिंग फिट में भी आप देख सकते हैं और समझ सकते हैं। इसके बाद है दोस्तों 18 गेज की इसमें काली शीट लगी हुई है। यहाँ पे ये जो फ्लैक्स लगा है इसके नीचे काली चादर लगी है 18 गेज की, यहाँ पे भी लगी हुई है। देखें प्लेन है ना, प्रोफाइल होती तो उबड़ खाबड़ होती है। यहाँ पे इस गेट पे और फ्रंट की साइड में सब जगह यूज की गई है। 75 किलो वेट है काली चादर का, अस्सी रुपए किलो के हिसाब से छह हजार रुपए की ये काली चादर हो गई दोस्तों। इसके बाद है दोस्तों यहाँ पे मैं आपको दिखाना चाहूंगा, यहाँ पे आप देख सकते हैं जो सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू लगे हुए हैं। इसके अलावा यहाँ पे जो पेंट किया गया है, पेंट, सेल्फ ड्रिलिंग स्क्रू और फास्टनर और जो भी जि-, जितने भी तरह के स्क्रू वगैरह लगे हैं और पेंट किया है, टोटल कॉस्ट हो गई दो हज़ार रुपये पेंट और स्क्रू की। अब दोस्तों मैंने सभी चीज़ों के एक एक चीज़ के पैसे मैंने आपको अलग-अलग बता दिए। अब बात करते हैं दोस्तों इस दुकान को पूरा बनाने की, मिस्त्री की लेबर, मतलब कि हम कारीगर लोग इसको बनाने की आपसे कितनी लेबर लेंगे। तो ये हो गया दोस्तों 424 स्क्वायर फीट इसका साइज टोटल यदि मिलाया जाए, नौ बाई नौ का इधर वाला, नौ बाई नौ का ये, नौ बाई नौ का ये, नौ बाई नौ का ये और नौ बाई दस का ऊपर वाला, टोटल मिला के 424 स्क्वायर फीट साइज बनता है दोस्तों। तीस रुपए स्क्वायर फीट के हिसाब से, थर्टी रुपीज स्क्वायर फीट के हिसाब से बारह हजार सात सौ बीस रुपए बनते हैं लेबर के। सभी चीजों के प्राइस आप इस तरफ देख पाएंगे, एक एक करके मैंने लिख दिए हैं। इसके बाद है दोस्तों टोटल कॉस्ट इस दुकान को बनाने की, तो टोटल कॉस्ट आई है दोस्तों पचास हजार पांच सौ अस्सी रुपए। इसके अलावा ये जो नीचे का फर्श है ये इसमें ऐड नहीं किया हमने, ये अलग से है। ये जो नीचे का फर्श है ये अलग है। यदि आप अंदर से यहाँ पे जो फ्लेक्स लगे हुए देख रहे हैं, इसमें भी बड़ी अच्छी सुंदर चीज एक मैंने देखी है। हमने तो ये खाली दुकान खाली बना के हमने इनको दे दी थी, जो मालिक हैं इस दुकान के उनको, लेकिन उन्होंने अंदर से जो यहाँ पे आप देख सकते हैं फ्लेक्स जो लगवाया है, फ्लेक्स के नीचे यहाँ पे प्लाई लगी हुई है। ये प्लाई देख सकते हैं आप टेन एम एम की है। हमने खाली ये फ्रेम फ्रेम बना के दिया था, ये प्लाई इन्होंने अलग से लगवाई है। इसके अलावा यहाँ पे बिजली फिटिंग भी की गई है, पंखा भी लगा हुआ है, लाइट भी लगी है, एडजस्ट फैन भी लगा हुआ है। तो ये जो अंदर से जो एक्स्ट्रा काम हुआ है डेकोरेशन का, जो जिसके चलते ये बढ़िया लगे, ये काम का बीस पच्चीस हजार रुपया और एक्स्ट्रा लगता है और फर्श का पाँच सात हजार रुपया अलग से लगा है। तो यही टोटल खर्चा है दोस्तों। मैंने आपको हमारे पूरी जो दुकान हमने बनाई है इसकी कॉस्ट बता दी है पचास हजार पाँच सौ अस्सी रुपये। आशा करता हूं यह ज्ञान आपको पसंद आया होगा। यदि कोई सवाल, सुझाव या आपके पास कोई राय है तो आप हमारे साथ साझा कर सकते हैं। कमेंट बॉक्स में भी एवरी संडे लाइव भी आता हूं, यूट्यूब पे नौ बजे रात को। आप मुझे इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर सकते हैं। मेरी इंस्टाग्राम आईडी molisingh1986 है, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में भी दिया हुआ है। वीडियो अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें और घंटे का बटन जरूर दबाएं। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद।